हेलो गाइज मैं आपको स्वागत करता हूँ सिबिल इंजिनरी स्टेडी पर और मैं तरण कुमार आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ क्वांटिटी सर्वे का यह मेरा है वारव लेक्चर तो हम दोस्तों यह आपको फिगर दिखाई दे रहा होगा डिस्प्लेश पर तो आज हम याद करने जा रहे हैं कि फाइंड कि फाइंड लाग ग्रीक कि नंबर तो इन फिट कि दोस्तों यह आपको फिट में दे रखी है इसको हम आज इंचे में देखेंगे कंवर्ट करके पिछलिए दोस्तों बने रहे हैं में चैनल पर और दोस्तों वीडियो पूरी देखना ज्यादा बड़ी वीडियो नहीं है एक सो दो बाट देखोगे आपको समझ में आ जाएगा ओके तो यह देखें दोस्तों सभी जानते हैं एक फिट में वारा इंच होते हैं ओके जो आपको यह लैंती दे रखिए डाइग्राम में यह देखें लैंती दे रखिए आपको 15 और विडिट दे रखिए आपको 10 ओके 15 और 10 दे रखिए इसका हम बोलेम यह देखें पहला तो लैंती निकलेगी बोलेम तो बात कुई देखेंगे यह देगे दोस्तों 15 फिट और विट दे रखिए आपको 10 ओके अब इसकी मल्टिप्लाई करके आपका आया लेंद जो थी लेंद को पहले करेंगे हम इंच में चेंज इंच क्योंकि यह बताया था मैंने एक फिट में 12 इंच होते हैं इसलिए हमने 15 इंट वारा और 10 इंट वारा अब विट दे रखिए आपको 10 और एक फिट में होते हैं 12 इंच अब इसकी हमने कैलकुलेशन करी 15 की वारा से तो आपको प्राप्त हुआ 180 इंच और 10 की 12 सकी तो 120 इंच ओके अब निकालेंगे दोस्तों बोलियम सभी जानते हैं L इंट वी लेंट इंट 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 आई आई आपकी 180 इंट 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 कि यह आपको मिलेगा यह को टेविल में से यार रखना इसको और एक फॉर्मुला और होता है यह देखिए बन बिरिक कि बोलियम कि आठ की फॉर्ट से मल्टिप्लाई करांगे एट की तो आपको 32 इंच आ जाएगा यह कि यह इसका इस्टेंडर साइज होता है 32 इंच वन विरिक का ओके यार रखना अब यह जो आया हमारा कितना आया यह ब्रिक यूज इन डेट से फिट में कि जयाद शैस्टो आब इसकी बाग करेंगे हम 32 तो भाग करके आपकी जो ब्रिक आई यह ब्रिक आई आए आपकी 675 ब्रिक कि तो इस लेक्षर में हमें इतना ही करना था यह आपका ने का मिलीट हो गया है लेक्षर और दोस्तों यहां हमारे इंच में करके आए आपको बता रखा है 500 500 ब्रिक कैसा होती है मैं गहरा ओके तो देख लीजिए आपने नहीं देखा हो मैं डिफिक्समें भी डाल दूंगा उसका लिंक देख ले ना तो चलिए दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल सब्स्राइब कर दें और सि ब्याहिंगा।